मधुबाला, बस नाम ही काफ़ी है। ये एक ऐसा नाम है जिसके लाखों दीवाने हुआ करते थे। जी हाँ, मधुबाला अपने ज़माने में बड़ी बड़ी फिल्मों में काम कर चुकी थी बॉम्बे टॉकीज के तले, जिनमें से महल फिल्म एक थी। मधुबाला को जितना दर्शकों से प्यार मिला, लेकिन उनके वास्तविक जीवन में उन्हें कभी सच्चा प्यार नहीं मिला। उन्होंने जिससे भी प्रेम किया उन्हें धोखा ही मिला। मधुबाला की फिल्मों की जो शुरुआत थी वो 1944 से हुई थी, उसके भी पहले, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि मधुबाला के लाखों दीवाने हुआ करते थे और आज भी उनकी अदायगी से लेकर उनकी खूबसूरती के लोग दीवाने हैं। वो एक भारतीय अभिनेत्री थी जिन्हें 40 और 50 के दशक की महान अभिनेत्री होने का गौरव प्राप्त था। मधुबाला का जन्म ब्रिटिश काल में 14 फरवरी 1933 को नई दिल्ली भारत में हुआ था। पश्तून मुस्लिम परिवार में जन्मी मधुबाला आज भी लोगों के दिलों में बसती हैं। यूं तो उन्होंने फिल्मों में एंट्री बतौर बाल कलाकार साल 1942 में आई फिल्म बसंत से ही कर ली थी। उस समय उनकी उम्र महज 9 साल की ही थी, लेकिन बतौर अभिनेत्री उन्होंने साल 1947 में आई फिल्म नीलकमल से किया। इस फिल्म को फिल्म मेकर केदार शर्मा ने बनाया था। इस फिल्म के बाद उन्होंने 1947 में दिल की रानी और 1948 में अमर प्रेम में काम किया। ये सारी फिल्में उन्होंने राज कपूर के साथ की थी। मधुबाला के बचपन का नाम मुमताज बेगम जहां देहलवी था। वो अपने माता-पिता की पांचवी संतान थी। मधुबाला के अलावा उनके 10 और भाई बहन थे, लेकिन 5 बहनों में वो सबसे ज्यादा कमाती थी। छोटी सी उम्र में ही उन्होंने फिल्म में काम करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से वो स्कूल नहीं जा सकी। वो उर्दू की अच्छी जानकार थी, लेकिन उन्हें अंग्रेजी का एक भी शब्द नहीं आता था। मधुबाला को दिलीप कुमार से प्यार हो गया था। जी हाँ, मधुबाला उस जमाने की बड़ी-बड़ी फिल्मों में बॉम्बे टॉकीज और महम, महल जैसी फिल्मों में अभिनय कर चुकी थी। साल 1944 में मधुबाला की मुलाकात फिल्म ज्वार भाटा के सेट पर अभिनेता दिलीप कुमार से हुई। इसके बाद मधुबाला के मन में दिलीप कुमार के लिए प्यार जागा। उस वक्त मधुबाला महज 18 साल की थी और दिलीप कुमार 21 साल के।
साल उन्नीस सौ इक्यावन में दोनों ने एक बार फिर फ़िल्म तराना में साथ काम किया। ऐसा कहा जाता है कि मुगले आज़म की शूटिंग में नौ साल का लंबा समय लगा था और इसी दौरान दोनों का प्यार और ज़्यादा गहरा हो गया था। मधुबाला दिलीप कुमार से शादी करना चाहती थी, लेकिन दिलीप कुमार ने इनकार कर दिया था। हालाँकि ये भी कहा जाता है कि दिलीप कुमार शादी के लिए तैयार थे, लेकिन मधुबाला का परिवार इस रिश्ते के खिलाफ था। उन्नीस सौ अट्ठावन में आयतुल्ला खान ने कोर्ट में दिलीप कुमार के खिलाफ केस भी किया था, जिससे वो इन दोनों के प्रेम संबंध को खत्म करना चाहते थे। मधुबाला की छोटी बहन मधुर भूषण, जिनका असली नाम जाहिदा था, ने बताया था कि वो ताउम्र सच्चे प्यार के लिए तरसती रहीं। एक इंटरव्यू में उन्होंने इस बात का खुलासा करते हुए कहा था कि केवल दिलीप कुमार ने ही नहीं, बल्कि किशोर कुमार ने भी उन्हें धोखा दिया था। जब मधुबाला बीमार थी और लंदन में इलाज के लिए जाने की प्लानिंग कर रही थी, उसी दौरान किशोर कुमार ने उन्हें प्रपोज किया। मधुबाला के पिता चाहते थे कि डॉक्टर्स की राय ले और पूरी तरह से ठीक होने के बाद ही शादी करे, लेकिन दिलीप साहब के व्यवहार से गुस्साई मधुबाला ने तुरंत ही किशोर कुमार से शादी कर ली। साल 1960 में 27 साल की उम्र में उन्होंने शादी कर ली। जैसे ही डॉक्टर्स ने ये बताया कि वो ज़्यादा दिनों तक अब जी नहीं पाएँगी, तो किशोर कुमार के भाई ने मुंबई के कार्टर रोड पर बंगला खरीद कर उन्हें वह नर्स और ड्राइवर के सहारे छोड़ दिया था। चार महीने में वो एक बार मिलने आ जाया करते थे। उन्होंने मधुबाला का फ़ोन तक उठाना बंद कर दिया था। मधुबाला इस बात से बेहद दुखी थी कि उनसे कोई अब मिलने भी नहीं आता। वो एक समय बॉलीवुड की बेहतरीन अदाकारा हुआ करती थी, लेकिन जब वो बीमार हुई और मरने की कगार पर थी, उस वक्त उनसे मिलने और उनका हाल जानने तक नहीं आए। उन दिनों मधुबाला ने तैयार होना भी छोड़ दिया था। वो हर वक्त बस नाइट गाउन में ही रहती थी। मधुबाला की मृत्यु 23 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को महज 36 साल की उम्र में ही हो गई थी। वो दिल की बीमारी से पीड़ित थी और इसी बीमारी के चलते उनका निधन हो गया था। तो बॉलीवुड में आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे जल्दी ही बॉलीवुड की कोई अन्य दिलचस्प खबर या किस्सा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।